बच्चों आपको तो मालूम ही है कि हिंडी कॉपी में हमारी पांच लाइन होती है जिसमें से हम बीच की तीन लाइनों में ही लिखते हैं तो आज हम प, भ, ब, भ, मा का अभ्यास करेंगे तो सबसे पहले हम पा से शुरू करते हैं पा बनाने के लिए हमको अपनी दूसरे नमबर की लाइन से शुरू करेंगे और एक सीथी रेखा कीचेंगे उसको तीसरे नमबर की लाइन तक लाते लाते यहां रुकेंगे और यहां से गोल करते हुए दूसरी तरफ आएंगे यहां से सीथी रेखा कीचेंगे और उसको उसी के उपर दौराते हुए नीचे तक लाएंगे और जो हमारी चौते नमबर की लाइन है वहां पर रूप देंगे उसके बाद हम इस पर शिरो रेखा डालें यह बना हमारा पर पर से पतल पर के बाद आता है फर बच्चों फर बिल्कुल पर की तरह से बनता है तो पहले हम पर बलाएंगे उसके बाद देखेंगे लाओ एक सीधी रेखा यहां रुपते हुए यहां से गोल करते हुए फर लंबर की लाइन पर टच करेंगे फिर सीधी रेखा कीजेंगे यहां से और वो फोर्थ नमबर पर रुप जाएगी यह पावना यहां से हम अपनी पैंसिल को थर्ड नंबर की लाइन पर लाएंगे और रुपते हुए यहां से गोर उठाते हुए एक हुप बनाएंगे और इसको हम यहां पर पोर्ड नंबर की लाइन पर रोब देंगे उसके बाद इस पर हम शिरो रेखा लगाएंगे और हमारा बन गया ठ, प, ठ, ब, ब, बनाने के लिए सबसे पहले हम एक खड़ी रेखा कीचे लिए और खड़ी रेखा को खीचते हुए यहाँ पर जो थर्ड टंबर की लाइन है वहाँ पर अपनी पैंसिल ले जाएंगे और वहाँ से ऐसे गोल बनाते हुए जहाँ से शुरू करेंगे वही पर ला करके खड़ा करेंगे ठीके बा को काटते समय बा का जो पेट है वो काटते समय ध्यांग रटना है यह हमेशा तिरची रेखा से ही कटता है ठीके बच्चों और इस पर हम शिरो रेखा लगा देंगे यह बना हमारा बह अगर आपने बह को इस प्रकार से काटा तो यह है गलत हो जाएगा बह हमेशा ऐसे कटता है यह सही है एक ठीके पर हमेशा बह के बाद आता है बह बह बनाने के लिए हम सेकंड नमबर की लाइन से स्टार्ट करेंगे एक गोला बनाते हुए उसी के उपर से हम सीधी लाइन लाएंगे और थर नंबर की लाइन से थोड़ा सा नीचे जैसे आपने ना बनाया होगा ना बिल्कुल वैसे उसको तिर्चा ले जाएंगे और तिर्चा ले जाएंगे लाइन से टच करते हुए सीधी लाइन के उपर ही खीचेंगे फिर रुकते हुए सीधी रेखा बनाएंगे उपर ले जाएंगे नीचे ले जाएंगे और यहां पर शीरो रेखा खीच देंगे बच्चों भव में आपको इस बातपा ध्यान रहाना है कि भव पर पूरी लाईन नहीं कीची जाती है भव पर सिर्फ चोटी लाइन ही किजते हैं चोटी श्रयने काही कि इस्ते थीकिंगर को भा के बाद आता है मा बनाने के लिए आपको बिल्कुल भा की तरह लेना है लेकिन भा में हमने गोला बनाया था इसमें हमें सीधी लाइन कीशनी है और इसको नीचे लाना है थोड़ नंबर की लाइन से थोड़ा सा नीचे और जैसे न बनाया था बिल्कुल न की तरह से लात तक लाए हैं फिर एक सीधी रेखा कीचेंगे यहां से नीचे ले जाते हुए फोर्ट नंबर की लाइन पर टच कर देंगे और इस पर पूरी शिरो रेखा लगाएंगे यह बना हमारा म म तरक बच्चो यह है आपके क्हिन्दी की कउपी ऐन याक गी लाइन हमारी फिंग्लाइन उता है और ये याइन हमारी मांजनम तक हम सबसे पहले डेट डालेंगे अबभाणि ही लाइन और हिंदी कॉपी में 5 लाइन होती है इसमें कि ब्लू लाइन जो होती है इस पर ही हमको लिखना है तो हम स्टार्ट करेंगे परसे का ज़िए अब बनाने के विए हमने सीधी लाइन कीचिडि और हर नमबर की लाने के बाद यहां से गोल किया उपर ले गए और नीचे लाए इसके बाद शिरो रेखा बनाई यह बना हमारा प के बाद आता है फ़ः फः बनाने के लिए ध्यान रखना है आपको कि यहां आपको फिंगर ग्याग पे लाए एकदम सटाके नहीं लिखना है ठीक है तो हमने पिंगर के आप देख करके अपनी पैंसे यहां रखेंगे और फ़ बनाएंगे फ़ बनाने के लिए बिल्कुल पर की तरह से हम लाइन की जाएंगे गोल करते हुए इधर लाएंगे इसके बाद ओपर की तरफ ले जाएंगे और फ़ नमबर की लाइन तक नीचे तक लाएंगे बनाते हुए इसको फ़ नमबर की लाइन पर लाके पैंसल रोकेंगे और ओपर उठाते हुए गोल करते हुए पनाते हुए लाएंगे ये बना हमारा फ ये शिरू रेखा डाली और ये बन गया हमारा फ फ के बाद आता है ब ब मैंने आपको बताया है ब का पेट हमेशा तिर्चाई काड़ेगा ठीक है तो सकते पहले हाम सीधी खड़ी रेखा खीचेंगे और थर्ड नंबर की लाइन पर पैंसल ले जाते हुए वहां से गोल एकदम बोला बनाते हुए जहां से शुरू करेंगे वहीं खतम करेंगे और वोक पेट तिर्चाई कारतेंगे बलत नहीं काटेगा हमेशा तिर्चाई काटेगा इधर की दरब से और इस पर शुरू रेखा लगा देगे यह पना हमारा भव के बाद आता है भव भव बनाने के लिए हम फिर फिंगर कैप यहां पर करेंगे और यहां से पैंसल रखते हुए यह गोला बनाया और गोला बनाते हुए इसको थर्ड नंबर की लाइन से थोड़ा सा न एक शीचेंगे दिए यहां पर सीधी रेखा के संदेऊ आए वीव फर ले जाएंगे नीचे लाएंगे वर कर शिरो रिखा लगा देंगे खाब पर आपको ध्यान रखना है कि भौ पर हमेशा छोटी ही शिरूरेखा लगती है पूरी में शिरूरेखा नहीं लगाते हैं भौ के बाद आता है मां मां बिल्कुल भौ की तरह बनेगा इसमें हमको सीधी लाइन कीशनी है जो की थर्ड नमबर की लाइन से थोड़ा सा नीचे ज जैसे हमने भौ बनाया है ना सीखा है उसी तरीके से हम मां को भी बनाएंगे इसीधे ले जाएंगे और यहां से नीचे टच कर देंगे और शिरूरेखा लगाएंगे यह बना हमारा मां मां को हमें एक अकेले ही लिखना है यहां पर तो इसको बीच में लिखेंगे हम ठीके बच्चो एक बार फिर हम अभ्यास करते हैं और दोराते हैं प से पतंग प से पहिया फ फ से फसल फ से फरसा ब से बर्गर ब से बतक भ भ से भवन भ से भगवान म म से मगरमच म से मटर बच्चो यह है आपकी लेखन अभ्यास की किताब यानी राइटिंग बूप इस किताब का नाम है लेखन कलाला आज हम इस किताब में दो वर्णों वाले शब्दों का लिकित अभ्यास करेंगे जब दो अलग लग वर्णों को एक साथ जोड करके रखते हैं तो एक शब्द बनता है जैसे घर प्लस र बराबर घर घर में र को जोडेंगे तो घर बनेगा पेज नमबर साथ जैसे हम डेट डालते हैं डेट डालेंगे दो अक्षरों से बने शब्दों को पढ़िये और लिखिये पहले हम शब्दों को पढ़ेंगे उसके बाद लिखेंगे चलिए शुरू करते हैं न ल नल नल अब यहां पर यह डॉट्स हैं पहले हम इनको अपनी पैंसिल से कवर करेंगे न ल नल देखिये इसके बाद हम फिंगर गैप अपनी जो उंगली है उसकी सहायता से यहां पर गैप करते हुए दो बार और लिखेंगे न ल नल फिर हमने फिंगर गैप किया न ल नल अब हमें इन ही शब्दों के नीचे इसका सुलेग करना है सी न ल नल एक बार फिर यहां पर लिखेंगे न ल नल इसके भी नीचे लिखेंगे न ल नल ठीक है बच्चो देखिए एक बार फिर से देखते हैं ज ग जग इसके बाद यहां जो डॉट्स है इनको भी हम कवर करेंगे अपनी पैंसिल की साहता से बहुत सुन्दर तरीके से ज ग जग यह दो अलग अलग वर्ण मिल करके एक शब्द बन गये हैं यह बन गया ज और ग मिलके जग अब हम अपनी फिर फिंगर की साहता से यहां फिंगर गैप करेंगे जग जग दुबारा से एक फिंगर गैप किया जग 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 अब इसके नीचे ही हमको इसका सुलेक करना है लेकिन बच्चों एक बात आपको ध्यान द्यान दूट्स रखनी है जो बुक में फॉर्मेशन दिया है उसको तो आपको वैसे ही लिखना है जो डॉट्स दियेगा है लेकिन जब आप अपनी पैंसल से शब्द को लिखेंगे तो आपको जो कॉपी में सिखाया गया है आप उसी फॉर्मेशन का स्तेमाल करेंगे ठीके बच्चों और इन ब्लू लाइन में ही लिखना है और एक लाइन में चार शब्द होने चाहिए इसका सुलेक इन्ही शब्दों के नीचे करेंगे आपको अपना ये कार्य बहुत साफ, सुन्दर और शार्फ पैंसिल के साथ ही करना है बिल्कुल गंदा नहीं करना है पेस और बार-बार नहीं मिटाना है बच्चों ये आपका होमवक है और इस वर्ग को आप अपनी कॉपी में और राइटिंग बुक में बहुत अच्छे से साफ और सुन्दर शार्फ पैंसिल के साथ करेंगे तैन्यवाद